पुरानी पाट्शाला मा ने कहता कि मुझसे अनुमती लिये बिना राजपावन से बाहर मज जाना मुझे शीग रही उनसा अनुमती लिनी होगी अरे दाई मा आप दूद लेकर यहां आ गए मारूती दूद पीकर नहीं गया मा मा, मा, क्या मारूती प्रतियोगीता के लिए राजपावन से बाहर पहले मारूती आग्याकारी बालक की तरहे दूद पीएगा तत्पस्चाद मा मारूती की कोई भी बात सुनेगी अरे आज मारूती अन्जन भी लगवाना भूल गया सेवे का अन्जन की डिप्या लाओ तो कर दो मा की आग्या की अनुसार मारूती ने दूद पी लिया अब मा क्या मारूती राजपावन से बाहर पुरानी पाच्छाला में हर हर मादेव यह दड़पंटो रुक चाही आरे पुत्र मा मारूती को विलंभ हो रहा है उसके सारे मित्रों उसकी प्रतिक्षा कर रहे होंगे बताइए ना मा मारूती उसकी प्रतियोगिता के लिए जाए की नहीं वही पर स्थेर खड़े रहा है यदि तुम्हारा पाउं कांच के टुकड़े पर पढ़ गया ना तो तुम आहत हो सकते हो मा अनुमती हाँ हाँ जाओ बाहर जाओ मा मारूती जाए ना हाँ तुम जाओ पुत्रों मैं कांच उठवा रही हूं मा अब कितने अच्छे हो मैं जब तक जीवित हूँ आपको मैं ये भूल नहीं करने दूँगा मैं जानता था उस मरकट के लिए तुम मुझ पर हाथ आवश्य उठाएगा तो ले अब अपने इस दुस्सा हस का स्वाद भी चकले ले और ले मुझ पर हाथ उठाएगा कप्ती देश द्रोही दुराचाली यह क्यों न आज उस मरकट के स्थान पर मैं तुझे ही माटू ना तू रहेगा और ना ही तेरी उस मरकट से मित्रता होगी और ना ही सत्य होगी नारजी की भमिश्यवानी क्यों कर दो क्यों बाहिए क्यों हिर प्रेख बस इतना ही बल है अभी तो बस हाथ उठा है मेरा और अभी से ये दशा है तुम्हारी और यदि मेरी प्राण घातक कदा तुम पर उठ गई तो तुम फिर कभी उठ नहीं पाओगे मुझे जितना मारना है मार लो भीया किन्तु अपनी अंतरात्मों को मत मारो नहीं चाहिए मुझे तुम्हारा ग्यान धुर्त पाखंडी तुम्हार ग़िया जाना कि से तुम्हारात्य। खीक तूने अपने मृद्द्यों का आभान किया है मूड़ सुग्रीण किसी निहत्थे और विशिप्त पर शस्त्र उठाना मुझ महान तम को शोभा नहीं देता मुझे रोकने चला था नल मारूती अभी तर क्यों नहीं आया मैं भी यहीं विचार कर रहा हूं मेत्र मारूती तो एक पालक है वो कहीं रास्ता तो नहीं भटक गया हमें उसे अपने साथ ले आना चाहिए था मरकट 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 तेरी रक्षा के लिए मेरे मार्ग में आने वाले प्रत्यक कंटक को मुझ महान तमवाली ने दूर कर दिया है वादी मुझ महान तम के मार्ग में पुना बादा और किस किस को अपने मार्ग से हटाओगे वाली कौन है जो मुझ महान तम को केवल वाली कहके पुगारने का दुस्सा हस कर रहा है अब? मेरे पिता श्री हुए किन्तु आप असमय यहां? जिस पिता का पुत्र सत्य मार्ग से विमूख हो जाए उस पिता को समय असमय का बूध ही कहा रहता है अब मैं भी तुम्हारे मार्ग में खड़ा हूँ तो क्या तुम मुझे भी अपने मार्ग से अटाना चाहोगे? जैसे कि तुमने सुग्रिव के साथ किया? यह? यह आप क्या कह रहे हैं? आप मेरे पिताश्री हैं मेरे फूजनिय हैं, आदरनिय हैं कदाचित तभी तुमने अभी तक मुझे प्रणाम नहीं किया वो देखो, मारूती आया मारूती आया प्रणाम तो तुमने कर लिया पुद्र अब परिणाम की बात करें परिणाम? आप किस परिणाम की बात कर रहे हैं पिताश्री? मैं तुम्हारे दुषकर्मों के परिणाम की बात कर रहा हूं, वाली महांतम वाली कह यह पिताश्री एक छोटे बालक की हत्या की योज़ना करने वाला कभी भी महांतम नहीं कहला सकता वाली तो मुझ से कभी भी कुछ नहीं चुपा सकते क्योंकि मैं तुम्हारे मन और कूब उद्धी में चल रहे सभी दुर्विचारों को भली भाती पढ़ सकता हूँ केश्री पुत्र का जन्म भगवान आशुतोष के अनुगर से हुआ है उसे अकेला छोड़ दो अन्यथा परिणाम अत्यंद भयंकर होगा युद्ध की चिन्ता करने वाले युद्धा को महां तमभाले कायर मानता है अब वियर्थी मेरी चिन्ता ना करे पिता-शρί पिता होने के नाते तुम्हारे हित और अनहित की चिन्ता करना मेरा कर्टभ्य ही नहीं मिरा अधिकार्भी है यदि तुमने अकारण केसरी पुत्र को कोई भिहानी पहुचाई तो स्वयम मैं देवराज इंद्र भी विदाता के प्रकोप से तुम्हारी रक्षान नहीं कर पाऊंगा यदि आप मेरे सबल विचारों को दुर्बल बनाने का प्रयास करने के लिए आएं हैं तो आप भी सुन लिजिए पिताश्री अपने हित अहित की चिंता करने का सामर्थ आपके इस महानतम पुत्र में है अब आप हट जाएए मेरे मार्क से कदाचित तुम्हें ये स्मरण नहीं है मेरे महानतम पुत्र के तुम किस से बात कर रहे हो मैं केवल तुम्हारा पिता इंद्र देवी नहीं अभी तू देवराज इंद्र हूँ कदाचित आपको भी अनुमान होगा के मैं भी देवराज इंद्र का महानतम पुत्र वाली हूँ जिसने कभी भी पराजित होना सीखा ही नहीं और अब आप भी अपने पिता होने का कर्तव यपूरा कीजिए और मुझ महानतम को विजई होने का आशिरवाद दीजिए और मुझ मान होने का चाल झाली होने का पिता हम को तो कराचित आपने मुझे विजई होने का आशिर्वाद ना दे कर अच्छा ही किया क्यूंके आज जीत मेरी ही होगी और उसका श्रे भी मुझे ही जाएगा संसार ये तो नहीं कहेगा कि आपके दिये हुए आशिर्वाद के कारण ही मैं जीत गया जिसने अपने आपको कू बुद्धी को समर्पित कर दिया हो उसे विनाश की और जाने से कौन रोख सकता है विनाश काले विप्रित बुद्धी हमें और फिलम नहीं करना चाहिए नील हमें अपनी पुरानी पाठ्चाला के ओर शीग्री ही बढ़ना चाहिए अरे मैं पुनह मारूती को अंजन लगाना भूल गई तुम वेर्थ चिंता कर रही हो प्रिये मारूती जब लोट के आएगा तो उसे अंजन लगा देना किन्तो कोद्रिष्टी का टीका भी है आज मारूती प्रतियोगिता में जाने को इतना उतावला हो रहा था कि ना तो उसने ठीक से स्नान किया ना ठीक से दूद पिया और तो और मैं उसे अंजन लगाना भी भूल गई तुम कहो तो मारूती को अभी बुलाबा भेशता हो प्रिये ताकि तुम उसे अंजन लगाके चिंता मुक्त हो जाओ आपका पवन बेगी पुत्र मारूती अब तक तो राजभवन से अत्यंत दूर चला गया होगा रहने दीजे आ रहे पुत्र जब वो लोट कर आएका अब तब मैं उसे अंजन लगाता हूँ मा मारूती जाए ना हाँ तुम जाओ पुत्र मैं कांच उठवा रही हूँ मा आप कितने अच्छे हो मैं जाने क्यों आज मेरा मन बहुत विचलित हो रहा है अंजना को अपने पुत्र मारूती की सुरक्षा की चिंता थी वहीवाली अपने भविश्य की चिंता से ग्रस्त था और माया वी दानव वरिक्षा सुर अपने शत्रू केश्री नंदन को किसी भी स्तिती में अपना आखेट बनाने की चिंता में व्याकुल था और सुग्रीव को चिंता थी अपने भाई वाली की जो निरंतर अधर्म के मार्ग की ओर अग्रिसर था चिंताओं के उस भवर में केवल एक मारूती का हृदे ही था जो चिंता मुक्त था मारूती का निश्चल हृदे तो प्रतियोगिता के स्मरण मात्र से ही प्रफुलित हो रहा था और प्रतियोगिता में विजे प्राप्ती के लिए अपना स्रेष्ट प्रदर्शन करने के साथ साथ मारूती उसका भरपूर आनंद भी लेना चाहते थे यहां आगे का मार तो इन कटिली जाडियों से बादित है अब क्या उड़कर हम पुरानी पाठ चाला जाएंगे थोड़ा ग्यान मुझसे लेलो गंद मादन कितनी बार तुम्हें समझाना पड़ेगा आओ मित्रो मुझे ये हटाने में तनिक साहता करो तो कौन कह रहा था यहां से आगे जाने का मार्ग नहीं है चलो ये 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 आजा के सरी नंदन मेरा आनंद धन आया हाहाहाहाहाहा